दिनांक 28 नवंबर 2021 को होने जा रही UPTET 2021 की परीक्षा में सम्मिलित होने के लिए एग्जामिनेशन सेंटर पर कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेकर के जाने हैं, इसके अलावा घड़ी अलाउड है या नहीं, और ऐसे तमाम प्रश्नों का जवाब इस वीडियो में हम लोग ढूँढने की कोशिश करेंगे। तो अंत तक जरूर जुड़े रहेगा इस वीडियो के साथ बिना किसी पार्ट को स्किप किए हुए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। आपको जरूरी तीन डॉक्यूमेंट लेकर के जाने हैं जिसके बिना आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। सबसे पहला, आपने जो एडमिट कार्ड डाउनलोड किया है वो एडमिट कार्ड। दूसरा, आईडी प्रूफ ओरिजिनल में, फोटोकॉपी से नहीं चलेगा, ओरिजिनल आईडी प्रूफ जो आवेदन करते समय आपने लगाया था वो लेकर के जाने हैं। अगर वो आईडी प्रूफ में अगर आपका नेम मिसमैच है या फिर अगर वो आईडी प्रूफ आपसे गुम हो चुका है ओरिजिनल में, तो आप उसका फोटोकॉपी अगर अवेलेबल है तो ले जा सकते हैं और उसके सपोर्ट में एक दूसरा ओरिजिनल आईडी आपको लेकर के जाना अनिवार्य है ताकि आप सिद्ध कर पाएँ कि आप ही वो कैंडिडेट हैं। तो अगर आपका आईडी मिस हो गया है या फिर नेम मिसमैच है तो उसके सपोर्ट में दूसरी एक गवर्नमेंट आईडी जरूर रख लीजिएगा ओरिजिनल में। इसके अलावा जो तीसरा डॉक्यूमेंट लेकर के जाना है वो आपके प्रशिक्षण का मूल प्रमाण पत्र यानी ओरिजिनल सर्टिफिकेट लेकर के जाना है या फिर किसी भी सेमेस्टर का मूल मार्कशीट लेकर के जाना है। अगर आपके पास ओरिजिनल मार्कशीट या फिर सर्टिफिकेट नहीं है, उस कंडीशन में अभ्यर्थियों को इंटरनेट से प्राप्त किसी भी सेमेस्टर के अंकपत्र को अपने संबंधित कॉलेज से सत्यापित करा करके ले जाना है। यहाँ पर मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं कि डायट से सिग्नेचर करने की कोई भी अनिवार्यता नहीं है अगर आप निजी डीएलएड संस्थान से संबंधित हैं। अगर आप प्राइवेट कॉलेज से संबंधित हैं तो सिर्फ अपने प्राइवेट कॉलेज से अटेस्ट करवाइए, वो मोर देन सफिशियंट है आपके एडमिट कार्ड पर लिखे गए दिशा निर्देश और पीएनपी के द्वारा जारी किए गए ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अनुसार। फिर से आप एक बार सुन लीजिए, आप अपना एडमिट कार्ड ले जाएंगे, उसके अलावा ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेकर के जाएंगे और ओरिजिनल में अगर आपके पास सर्टिफिकेट या फिर मार्कशीट है आपके डीएलएड या फिर बीएड का तो वो लेकर के जाना। अगर ओरिजिनल नहीं है उस कंडीशन में किसी भी सेमेस्टर का अंकपत्र जो इंटरनेट से प्राप्त रिजल्ट होता है उसको आप अपने कॉलेज से सत्यापित करा करके ले जाएंगे। यहाँ तक सब कुछ डाउट क्लियर। इसके अलावा OMR सीट को बबल करने के लिए सिर्फ black ball point pen allowed है, तो आप डॉट पेन जो होता है काले कलर का लेकर के जाएंगे। इसके अलावा अगर बात करें घड़ी की, तो ऐसे डिवाइस जो घड़ी होती है जिसमें कुछ स्टोरेज की फंक्शन होते हैं तो वो चीज़ अलाउड नहीं है। आप डिजिटल वॉच ले जा सकते हैं या फिर अगर सिंपल सुई वाली घड़ी भी ले जाते हैं तो उसमें स्टोरेज वाला कोई भी फंक्शन नहीं होना चाहिए। दोस्तों, विगत वर्षों में पीएनपी के द्वारा हजारों की संख्या में अभ्यर्थियों के रिजल्ट को रोक दिया गया था UPTET के संदर्भ में, क्योंकि उन्होंने OMR सीट गलत तरीके से भरा होता है। आपको परीक्षा में सम्मिलित होने से पहले भली भांति अवगत होना होगा कि OMR सीट किस प्रकार से भरा जाता है UPTET की परीक्षा में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको डेडिकेटेड वीडियो का लिंक मिलेगा जिसमें मैंने स्टेप बाय स्टेप बता रखा है कि किस प्रकार से UPTET की परीक्षा में OMR सीट को भरा जाता है। तो आप इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।